हलो फ्रेंड वेलकम तो माई चैनल क्लास फाइट से एक और कोशन लेते हैं प्रब्लेंस और मल्टिप्लिकेशन मल्टिप्लिकेशन में कुछ प्रब्लम आते हैं उन में से एक को आज इस वीडियो में हम सुल्व करना सीखेंगा What is 1 by 5 of a 1 रूपी Means 1 रूपी का 1 by 5 कितना होता है तो जैसा कि हम जानते हैं 1 रूपी बरावर 100 पैसे होता है तो 1 by 5 1 by 5 को हम 100 से मल्टिप्लाइ करेंगा 1 को 100 से मल्टिप्लाइ करेंगा तो 100 होगा by 5 अब 5 से हम 100 को काट जाना 20 इस प्रकार से 20 पैसे होता है 1 रूपी का 1 by 5 20 कैसे होता है दूसरा कोशन लेते हैं What is 3 by 4 of an hour Means 1 hour का 3 by 4 कितना होता है तो जैसा कि हम जानते हैं 1 hour बरावर 60 मिनट होता है तो 3 by 4 of an hour बरावर 3 by 4 को हम 60 मिनट से मल्टिप्लाइ कर देंगा इस तरह से 3 को 60 से मल्टिप्लाइ करेंगा स्क्राइब कर ले थैक्स पर वाचेन